Hi all, this is AWNISH Tiwari one more time with you, and I have brought a very uh, burning issue today in our discussion, and that issue is of Uniform Civil Code. और आजकल आप देख रहे हैं कि पूरे देश में Uniform Civil Code की चर्चा है, लेकिन अगर जनरली पूछा जाए तो इसके बारे में समझ की जहाँ तक बात है वो बहुत ही कम देखने को मिलती है। तो आज हमारे पास एक मौका है जिसमें हम लोग यूसीसी, जिसको हम लोग Uniform Civil Code कहते हैं, उसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। बहुत ही ब्रीफ तरीके से, डिटेल में नहीं समझेंगे आज, एक आइडिया ले लेंगे कि ये होता क्या है, ठीक है। तो अगर पूरे लीगल सिस्टम की बात की जाए हमारे कंट्री में, तो उस पूरे बॉडी को हम लोग दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। एक को कह सकते हैं हम लोग, जिसको हम लोग कह सकते हैं corpus of law, corpus of law. UCC को समझने के लिए इसको हम लोग दो हिस्सों में बांट सकते हैं। एक है क्रिमिनल कोड, क्रिमिनल कोड, और दूसरा है सिविल कोड। क्रिमिनल कोड और दूसरा है सिविल कोड। दोनों में फर्क क्या है? जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं कहूं आपसे कि हमारे पास सीआरपीसी है, जिसको हम लोग क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1973 के नाम से जानते हैं, तो वो पूरे देश में लागू है। उस प्रोसीजर का इस्तेमाल पूरे कंट्री में होता है। हमारे पास वैसे ही सब्सटैंटिव पीनल लॉ है, एग्जाम्पल के तौर पे आईपीसी, तो आईपीसी भी पूरे कंट्री में लागू है, ठीक है। तो वो लॉज जो पूरे कंट्री पे लागू हैं उनको हम लोग बोलते हैं क्या कि वो लॉ यूनिफॉर्म है, ठीक है। जैसे कॉन्ट्रैक्ट है वो भी यूनिफॉर्म है, हमारे पास आईपीसी है वो भी यूनिफॉर्म है, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ तो हमारा मशीनरी ही है वो भी यूनिफॉर्म है। लेकिन जहां तक सिविल लॉ की बात करेंगे हम लोग, तो सिविल लॉ के अंदर ना बहुत सारे डिविजन्स हैं इंटरनल। जैसे अगर तुम देखना चाहते हो कि हिंदू लॉ के बारे में हमें समझना है, तो हिंदू लॉ की बात करेंगे तो हिंदू लॉ क्या है? पर्सनल लॉ है। मुस्लिम लॉ क्या है? पर्सनल लॉ है। तो सिविल लॉ के अंदर हम लोग जो विषय पढ़ते हैं, जो सब्जेक्ट्स हम लोग कवर करते हैं, वो कौन से होते हैं जनरली? जैसे कि मैरिज, डिवोर्स, सक्सेशन, एडॉप्शन, ये तमाम बातें हम लोग सिविल लॉ के अंदर पढ़ते हैं। तो इन विषयों को टच करने के लिए हमें अलग-अलग तरीके के लॉज पढ़ने होते हैं। जैसे हिंदूज के अंदर अगर समझना हो तो हमारे पास कई सारे लॉज हैं, जैसे हिंदू मैरिज एक्ट है, हमारे पास हिंदू सक्सेशन एक्ट है, हमारे पास एडॉप्शन एक्ट है, हमारे पास गार्जियनशिप एक्ट है। वैसे ही अगर मुस्लिम के अंदर पढ़ना हो तो मुस्लिम का पर्सनल लॉ है अपना यहाँ हमारी कंट्री के अंदर, तो उनका जो मैरिज, डिवोर्स, सक्सेशन एटसेट्रा है वो उनके पर्सनल लॉ के हिसाब से चलता है। अगर क्रिश्चियन लॉ को पढ़ना हो तो उनका भी पर्सनल लॉ है। तो ये पर्सनल लॉज का डिवीजन है। लेकिन हमारे जहां तक कॉन्स्टिट्यूशन का सवाल है तो कॉन्स्टिट्यूशन में एक आर्टिकल आता है, आर्टिकल 44। कौन सा आर्टिकल आता है?
इसको पहले मैं यहाँ पे लिख दूं कि ये कहीं ना कहीं हमारे पास ऑलरेडी यूनिफॉर्म है। क्रिमिनल कोड जो हमारे कंट्री का है वो ऑलरेडी यूनिफॉर्म है, ठीक है। लेकिन जहां तक सिविल कोड का सवाल है वो यूनिफॉर्म नहीं है, उसमें इंटरनल डिविजन्स हैं। जैसे मैंने आपको बताया अभी कि हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियंस, पारसीज सबके लॉज पर्सनल हैं, ठीक है। तो जैसे हिंदूज की जो शादी होती है वो तौर तरीके शादी करने के मुस्लिम्स पर लागू नहीं होते हैं, जो मुस्लिम्स के तौर तरीके हैं शादी करने के, डिवोर्स करने के, वो बाकी लोगों पर लागू नहीं होता है। तो इन डिविजन्स को कहीं ना कहीं मिटाना है, उस गैप को हमें भरना है ताकि यूनिफॉर्मिटी आ जाए, एक होमोजेनाइटी आ जाए, एक समरसता आ जाए हमारे समाज के अंदर। ये हमारा टारगेट है। तो कहीं ना कहीं क्रिमिनल कोड की हम लोग बात फिलहाल नहीं करेंगे क्योंकि वो तो यूनिफॉर्म है ही पहले से ही। रही बात सिविल कोड की, तो सिविल कोड के अंदर जो इश्यूज हम लोग डील करते हैं, जैसे कि मैं इसको लिख भी देता हूं आपके कन्वीनियंस के लिए, marriage, divorce, adoption, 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 succession, succession. उसके बाद एक और इश्यू है मेंटेनेंस। ये सारी बातें आपने सुन रखी हैं पहले से, ठीक है। मेंटेनेंस, तो अब क्या मतलब है मेंटेनेंस की बात करो, सक्सेशन की बात करो, एडॉप्शन की बात करो, इन तमाम बातों की चर्चा करो, तो अगर आपको स्पेसिफाई करना होगा उस टाइम पे कि मैं हिंदूज के बारे में बातें कर रहा हूं, मैं मुस्लिम्स के बारे में बातें कर रहा हूं, मैं क्रिश्चियंस के बारे में बातें करना चाहता हूं, तो कहीं ना कहीं ये जो गैप्स हैं, ये डिविजन्स हैं, ये जो बाइफर्केशंस हैं इंटरनल सिविल कोड को लेके, सिविल लॉ को लेके, उसकी चर्चा करेंगे हम लोग। और उसके लिए सबसे पहले जरूरी है कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर हमारे एक पार्ट फोर है, part four of the constitution. Constitution का पार्ट फोर जो है वो बातें करता है किस चीज के बारे में, डीपीएसपी के बारे में, जिसको बोलते हैं क्या, directive principles of state policies. उसके अंदर ये बात बताई गई है कि जितने भी गवर्नमेंट्स होंगी, चाहे स्टेट गवर्नमेंट्स हो चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो, जब वो गवर्नमेंट्स पॉलिसीज बनाएंगी, उन पॉलिसी मेकिंग में उन सारे डायरेक्टिव्स का इस्तेमाल हो सकता है, उनको करना भी चाहिए, उनके लिए डायरेक्शंस हैं, ठीक है। तो हालांकि part four of the constitution is not binding in nature, it is just in the form of different directives to different governments of our country. उसी पार्ट फोर के अंदर एक आर्टिकल 37 है, आर्टिकल 37।
ये पार्ट फोर जो है ये टॉक करता है किसके बारे में? डीपीएसपी। शॉर्ट में बोल रहा हूं, directive principles of state policy को। और इसके अंदर पार्ट फोर के अंदर पहला जो प्रोविजन हमारे काम का है यहाँ पे वो है आर्टिकल 37। वो 37 ये डिक्लेयर करता है कि these DPSPs are you know although not going to be enforced in the court of law, court of law में जाके इनको एनफोर्स करवाने की बात हम लोग नहीं कर सकते हैं, बट फिर भी, फिर भी हमारे कंट्री के गवर्नेंस के लिए ये पार्ट इंपॉर्टेंट है। मतलब कि पॉलिसी मेकिंग में इनका इस्तेमाल होना चाहिए, इतना आइडिया हमें लग जाता है आर्टिकल 37 को पढ़ने के बाद। और आर्टिकल 37 को पढ़ने के बाद, ये 32 नहीं है, 37 है ये, दिस इज 37। और इसके बाद हम लोग आएंगे किसके ऊपर? आर्टिकल 44 के ऊपर। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो आर्टिकल 44 है वो बातें करता है किस चीज की? Uniform Civil Code की। उसमें ये बात कही गई है कि जो हमारे गवर्नमेंट्स होंगे, जो स्टेट होगा, the state shall endeavour to establish Uniform Civil Code throughout the country. ठीक है, हमारे कंट्री में यूसीसी लागू करने की कोशिश होगी, ऐसा डायरेक्शन दिया गया है। मतलब कि कहीं ना कहीं Uniform Civil Code की आवश्यकता हमारी कंट्री में है, ऐसी बात निकल के आ रही है कहां से? आर्टिकल 44 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन से। अब मैंने आपको बता दिया पहले ही कि Uniform Civil Code है क्या, जो गैप्स हैं जिस डिफरेंट कम्युनिटीज के बीच में, उनको हमें भरना है, उसको मिटाना है ताकि यूनिफॉर्मिटी आ जाए। तो उस दिशा में अगर हम लोग बातें करें तो हमारे कंट्री के अंदर गोवा एक ऐसा, अ, प्लेस का नाम है जहां पे ऑलरेडी यूसीसी था। वैसे ही रिसेंटली हमने देखा कि उत्तराखंड, उत्तराखंड में वहां की सरकार ने, वहां की गवर्नमेंट ने यूसीसी वहां पे इंप्लीमेंट कर दिया है। अब सवाल यह है कि क्या पूरे कंट्री में यूसीसी लागू किया जाएगा, नहीं लागू किया जाएगा, इसका भविष्य क्या है? तो इन सारी बातों का जवाब हालांकि पार्लियामेंट दे सकती है आपको आने वाले टाइम में। इसके बारे में हम लोग अपनी बातें फिलहाल नहीं करेंगे। जो बातें ऑलरेडी सेटल्ड हो चुकी हैं, जो घटनाएं घट चुकी हैं, उनके बारे में आपको इन्फॉर्म करना है मुझे यहाँ पे। तो मैंने बताया कि गोवा के अंदर यूसीसी ऑलरेडी है और रिसेंटली उत्तराखंड में यूसीसी लागू किया गया है। और इसको समझने का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है कि अगर आप लोगों को शाह बानो का केस याद हो, Shah Bano case, Mohammad Ahmad Khan versus Shah Bano case है 1985 का, तो वहां से हम लोग समझ सकते हैं कि ये होता क्या है। शाह बानो केस, इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि Shah Bano was a Muslim lady but still she was entitled to get maintenance under section 125 of the CrPC.
वो मुस्लिम वुमन होते हुए भी सीआरपीसी के सेक्शन 125 में मेंटेनेंस के लिए एंटाइटल्ड हैं, ये बात कही गई थी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि हालांकि मुस्लिम पर्सनल लॉ जो मेंटेनेंस को डील करता है मुस्लिम्स के लिए, उस रेल्म को तोड़ा जा रहा है, उस बाउंड्री को तोड़ा जा रहा है कि नहीं, आपको पर्सनल लॉ के बाउंड्रीज के बियॉन्ड भी जाने की अगर आवश्यकता है तो दरवाजे खुले हुए हैं, और वो दरवाजा कहां पे है? सीआरपीसी के सेक्शन 125 के अंदर। तो कहीं ना कहीं हमें अगर जरूरत पड़ी तो हमने पर्सनल लॉ की बाउंड्री को तोड़ दिया, क्योंकि that was the need of the hour and that was decided by the Supreme Court of India. तो शाह बानो में एक हमें झलक मिलती है कि हम पर्सनल लॉज की बाउंड्री को तोड़ सकते हैं। क्यों? क्योंकि समाज को उसकी आवश्यकता है। क्यों? क्योंकि मुस्लिम पर्सनल लॉ के अंदर ये प्रोविजन है कि इद्दत के बाद मेंटेनेंस नहीं दिया जाएगा उसके एक्स हस्बैंड के द्वारा डिवोर्स्ड वाइफ को। तो इद्दत के बियॉन्ड भी मेंटेनेंस मिल सकता है 125 सीआरपीसी में। हालांकि इस इशू को और भी केसेस में डील किया गया है, जैसे डैनियल लतीफ़ी का केस आया, उसके बाद उसमें डील किया गया इस इशू को। सरला मुदगल का केस आएगा, उसमें भी डील किया गया है। वहां पे है कि एक हिंदू पर्सन है, मेल पर्सन है, जो मैरिड है और अपनी वाइफ के रहते हुए उसने कन्वर्जन कर लिया है, वो इस्लाम एक्सेप्ट कर लिया है, और वो वहां पे जाके, क्योंकि इस्लाम के अंदर पॉलीगैमी अलाउड है, मेल पॉलीगैमी आई मीन, तो वहां पे उसका फायदा उठा के दूसरी शादी करना चाहता है वो। अगर कर भी लिया है तो क्या ये केस बाईगैमी केस होगा या नहीं होगा? तो वहां पे भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, वहां पे आपको इस्लाम प्रोटेक्ट नहीं कर पाएगा। You will be held guilty of the commission of the offence of bigamy because accepting or you know adopting Islam is not going to dissolve your existing marriage under the Hindu law automatically. Automatically उसको dissolve नहीं करेगा। Means you will be guilty of bigamy if you are going to get married after adopting Islam. तो कहीं ना कहीं हमें ये देखने को मिल रहा है कि बाउंड्रीज को भी क्रॉस करना कई बार समाज के हित में होता है, सोसाइटी के हित में होता है, उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल के भी हित में होता है। तो अगर इतनी चीज़ें अगर इसमें हो सकती हैं, पॉसिबिलिटीज़ हैं, तो उन पॉसिबिलिटीज़ को तलाशते हुए अगर पार्लियामेंट आने वाले समय में अगर यूसीसी लेके आता है तो उसको हम लोग वेट एंड वॉच करेंगे। लेकिन फिलहाल जो उसका स्वरूप हमारे सामने है वो यही है कि मेंटेनेंस, डिवोर्स, सक्सेशन एटसेट्रा, इन इश्यूज को डील करने के लिए कहीं ना कहीं एक गेटवे है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, जिसका नाम है आर्टिकल 44। इस यूसीसी को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे और एक लॉन्ग वीडियो के साथ मैं फिर से आपके साथ मुखातिब होऊंगा आने वाले टाइम में बहुत जल्दी। तब तक के लिए thank you, keep watching our videos, have a good time.